नमस्कार दोस्तों, सेक्स पावर बढ़ाने की क्षमता के लिए सबसे बेस्ट कैलाडियम, इंटरनल पावर के लिए सबसे बेस्ट कैलाडियम। आपकी नसों में दिक्कत है, तनाव नहीं आ रहा है, इलेक्ट्राइट डिस्फंक्शन की दिक्कत है, eraction की प्रॉब्लम है, इन सभी के लिए कैलाडियम सिग्मम बहुत अच्छी दवा है। कैलाडियम के बहुत से फायदे हैं, बहुत से उसके साइड इफेक्ट हैं कि नहीं है वो भी बताएंगे। Use, price, dose, side effect, effect सब कुछ बताएंगे इस छोटे से वीडियो में। प्लीज उससे पहले हमारे वीडियो पे नया है सब्सक्राइब करिए, हमारी फैमिली का हिस्सा बने। हाथ जोड़ रहा हूं भाई, हमारी फैमिली में जुड़िए, सबको तो सब्सक्राइब करते हैं प्लीज। तो दोस्तों, कैलाडियम क्या करता है, किस चीज पे असर करता है, कब असर करता है, इस वीडियो में मैं एंड तक बताऊंगा सब कुछ, प्लीज स्किप मत करिएगा। अगर आप कोई नशा करते हैं तब कैलाडियम फायदा नहीं करती है। अगर आप धूम्रपान या इस तरीके के कोई भी नशा कर रहे हैं तब कैलाडियम के इफेक्ट 10% मतलब रह जाते हैं, 80% कहो 90% गायब हो जाए, वैसे 50-50। तो आप अगर नशा कर रहे हैं तो कैलाडियम यूज करते हैं, हमारे कमेंट भी आती है भाई फायदा नहीं किया ये है, हम एडवाइस नहीं करते, डॉक्टर की एडवाइस पे हम आपका रिव्यू करते हैं। तो दोस्तों एक तरीके से इसको आप कैलाडियम अगर यूज कर रहे हो तो कोई नशा ना करें, डॉक्टर के अकॉर्डिंग यूज करें। नशा नहीं करेंगे तब फायदा करेगा। आपकी सेक्स पावर बढ़ाने की क्षमता के लिए कैलाडियम बहुत फायदेमंद है। इलेक्ट्राइट डिस्फंक्शन की समस्या है, ये सभी के लिए कैलाडियम बहुत है। eraction, तनाव नहीं आता, जैसे जाते जाते ही डाउन होना, ये सभी समस्याएं हैं अगर आपको, या आपको इंटरनली पावर है, नसों में आपके ब्लड फ्लो अच्छा नहीं हो रहा होता, तो कैलाडियम वहां पे ब्लड फ्लो बढ़ाता है जब आपकी इंटरनल पावर की कम हो। अब ये हम बात करेंगे कौन सा किसको लेना चाहिए। तो दोस्तों कैलाडियम सिग्मम 200 की बात करें और 30 की, जो स्क्रीन पे इस समय दोनों दिख रहे हैं। अगर आपके डॉक्टर के अनुसार 200 पहले लिखता है, आप शुरुआत करते हैं तो कैलाडियम 200 से देखिए, कैलाडियम सिग्मम 200 CH जो दिख रही है, इससे आप शुरुआत करें। इससे अगर आपको फायदा नहीं दिखता है, इसको खाने का तरीका, पीने का तरीका, इसको 5 बूंद आधे कप पानी में लीजिए और कप में पीजिए, खाली पेट नहीं पिए, कुछ नाश्ता करने के बाद इसे सुबह और शाम पीजिए। साथ में कोई नशा नहीं करेंगे आप, तब ये फायदा करेगी दोस्तों। मानसिक समस्याएं जितनी होती हैं इनको हटाती है, ब्लड फ्लो आपका इंटरनल पावर पे बढ़ाती है। eraction, इलेक्ट्राइट डिस्फंक्शन, ये सभी समस्याएं को, स्तंभन दोष मतलब तनाव ना आना, इन सभी समस्याओं के लिए 200 जो है ये बहुत फायदेमंद रहती है दोस्तों। अगर आप इसे ले चुके हैं, आपको फायदा नहीं है, तो इसके साथ ही आपको इसके बाद 30 CH लेना होता है दोस्तों, जो इस समय स्क्रीन पे दिख रही है। ये अगर आप ले लेते हैं, इससे 100% अगर उससे फायदा नहीं मिला, इससे अगर उससे फायदा नहीं मिला, क्यों नहीं मिला ये भी समझिए दोस्तों। अगर आप कोई नशा पानी कर रहे हैं तब नहीं मिलता है। कहीं कहीं देखो हजार दोस्तों लोग अगर ले रहे हैं तो एक आधे लोगों को फायदा भी नहीं करती है, हर एक को हो सकता है आपको इंटरनली। अब बात करें अगर आपके पेट की समस्या है, आंतों में दिक्कत है, इन्फेक्शन है, तब ये कैलाडियम फायदा बहुत कम करती है। तो ये सभी समस्याएं जब कैलाडियम आप यूज करने से पहले अपने डॉक्टर को बता दें, उस हिसाब से वो डॉक्टर आपको पेट के पहले समस्या खत्म करेगा, उसके बाद इसकी आपकी मानसिक की कोई दिमागी हालात ठीक नहीं है, दवा खा रहे हैं, तब ये फायदा नहीं करती है दोस्तों।
अब बात करें दोस्तों हम कैलाडियम में कौन सा बेस्ट है, तो कैलाडियम 300 जो आता है, और अब बात करें हम दोस्तों कैलाडियम में कौन सा बेस्ट है दोस्तों, कैलाडियम जो आता है 30, जो कैलाडियम 30 आता है वो 200 से ऊपर होता है दोस्तों, ठीक है। इसके अलग फायदे उसके अलग फायदे हैं, लेकिन यूज दोनों चीजें, ये इंटरनल पावर जो इलेक्ट्राइट डिसफंक्शन है, eraction है, इनमें दोनों चीजें यूज की जाती हैं दोस्तों। तो 30 ऊपर है, सबसे शुरुआती अगर लेते हैं आप तो 200 लीजिए, उसके बाद 30 आता है। कैलाडियम के और भी फायदे बता दें दोस्तों। कैलाडियम जो फायदा करता है वो आंखों की दिक्कत होती है, इंटरनल कोई दिक्कत होती है, आपकी सूजन होती है, इन सभी समस्याओं को, पेट की समस्या, उस पर भी आपका कैलाडियम सिग्मम बहुत फायदा करता है। हेडक, मानसिक दिक्कतों में भी कैलाडियम बहुत फायदेमंद आता है। इसीलिए कैलाडियम के बहुत सी चीजें आती हैं। कैलाडियम एक प्लांट होता है, उसी से बनी हुई मेडिसिन होती हैं। तो इसका बहुत सी समस्याएं जो है उस पर कैलाडियम फायदा करता है। कभी कभी आप सर्च और जगह कर देते होंगे तो आपको ये दिक्कतें नहीं दिखाता होगा, या ये बात लाभ नहीं दिखाता होगा, इलेक्ट्राइट डिसफंक्शन या eraction. हो सकता है वो आंखों की दिक्कत, जलन, चुभन, पेट की दिक्कत, इन सभी के लिए कैलाडियम फायदा दिखा रहा हो। तो दोस्तों 30 और 200 का जो है मैटर हमने बता दिया, शुरुआत 200 और फिर 30, इस तरीके से लीजिए। साथ में अगर कोई नशा करते हैं तो ये फायदा बहुत कम करता है, ये भी ध्यान दीजिए। तो नशे को अवॉइड करने के बाद कैलाडियम 100% फायदा करता है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज सब्सक्राइब। Thank you.